हिमाचल विधानसभा चुनावों से जुड़ी ये बड़ी खबर है और हिमाचल चुनाव से पहले बीजेपी की एक बड़ी बैठक है। सूत्रों के हवाले से खबर, हिमाचल बीजेपी के आला पदाधिकारी इस बैठक में मौजूद रहेंगे। दिल्ली में बीजेपी मुख्यालय में ये बैठक होगी और गृह मंत्री अमित शाह बैठक में मौजूद रह सकते हैं। इनके साथ ही साथ बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा इस बैठक में मौजूद रह सकते हैं। बीजेपी राष्ट्रीय संगठन मंत्री बीएल संतोष इस बैठक में शामिल रह सकते हैं। तो अब देखना ये होगा कि छोटी और बड़ी टोलियों की इस बैठकों के बाद कब तक पार्टी अपनी सूची जारी कर सकती है। हालांकि कहा जा रहा है कि 19 अक्टूबर तक बीजेपी अपने उम्मीदवारों की सूची जारी कर सकती है। मंथन का एक दौर बीजेपी में देखने को मिल रहा है, लगातार मंथन हो रहा है। माना यहां तक जा रहा है कि पार्टी के आला नेताओं की तरफ से हिमाचल में तमाम छोटे बड़े नेताओं से फीडबैक लिया गया है। अब देखना ये होगा कि सूची कब तक जारी होगी। अब विधानसभा चुनावों की तारीखों के ऐलान के साथ ही प्रयास तमाम पार्टियां यही कर रही हैं कि जल्द से जल्द अपने उम्मीदवारों को चुनावी रण में उतारा जाए ताकि आम जनता तक पहुंचने का समय उम्मीदवारों के पास हो और ज्यादा से ज्यादा जगहों का दौरा उम्मीदवार कर सके। इसीलिए अब लगातार मंथन हो रहा है, लगातार देखा जा रहा है मंथन का दौर, छोटी टोली की बैठक, उसके बाद बड़ी टोली की बैठक। अब देखना ये होगा कि कब तक बीजेपी अपनी लिस्ट को फाइनल करती है और कब तक बीजेपी की इस लिस्ट का ऐलान होता है। अड़सठ विधानसभा सीटों के लिए एक चरण में हिमाचल में चुनाव हो रहे हैं। एक और बड़ी खबर, हिमाचल विधानसभा चुनावों से जुड़ी ये बड़ी खबर है। आज कांग्रेस अपनी प्रत्याशियों की पहली सूची जारी कर सकती है। अब माना तो यहां तक जा रहा है कि सभी अड़सठ सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान एक साथ होगा। कांग्रेस मीडिया प्रभारी अलका लांबा ने इसकी जानकारी दी है कि सभी सीटों पर, यानी कि अड़सठ विधानसभा सीटों पर एक साथ कांग्रेस अपने उम्मीदवारों का ऐलान करेगी। मंथन का एक दौर कांग्रेस में भी देखा गया। कांग्रेस ने देखिए तमाम सीटों के लिए पहले आवेदन मंगवाए थे, आवेदन निःशुल्क मंगवाए गए थे, आवेदन आए और उसके बाद एक सर्वे की भी बात कही गई, सर्वे भी किया गया अलग अलग सीटों पर। अब माना यह भी जा रहा है कि कांग्रेस के सिटिंग एमएलए का टिकट पक्का है, चर्चित चेहरों का टिकट पक्का है। इसी बीच अब ये भी माना जा रहा है कि कुछ सीटों पर पेच फंस रहा है, लेकिन अब कांग्रेस की तरफ से लगातार मंथन करने के बाद कहा यह जा रहा है कि सभी सीटों पर एक साथ एक सूची जारी होगी। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए Khabrain Abhi Tak के शिमला ब्यूरो प्रदीप ठाकुर हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। प्रदीप, दोनों की पार्टियां इस वक्त मंथन कर रही हैं, दोनों ही पार्टियों का प्रयास है कि जल्द से जल्द उम्मीदवारों की सूची सामने लाई जाए ताकि उम्मीदवारों को ज्यादा समय मिले जनसंपर्क का। ऐसे में कौन सी पार्टी बाजी मारती नजर आ रही है?
बिल्कुल देखिए, उम्मीदवारों की सूची जारी करने की अगर बात की जाए तो इस वक्त कांग्रेस जो है वो कोशिश कर रही है कि भाजपा से पहले सूची जारी करें। हालाँकि पिछले कल भी ये कोशिश की गई थी, लेकिन कुछ सीटों पर विवाद चल रहा था और दूसरी तरफ क्योंकि कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का भी चुनाव होना है तो उसके लिए भी जो केंद्रीय नेतृत्व वो बिजी चल रहा था। तो ऐसे में अब जानकारी है कि आज अड़सठ की अड़सठ सीटों पर जब मतदान की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी शाम चार बजे के बाद, उसके बाद कभी भी himachal pradesh की अड़सठ सीटों पर सूची जो है उम्मीदवारों की जारी कर दी जाएगी। ये आज की जो है हम कह सकते हैं कि ताज़ा जानकारी है। हालाँकि पिछले कल सतावन नामों की सूची जारी होनी थी, वो किसी वजह से रुक गई थी और आज अब सब सीटों पर जो है कह सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी नामों नामों की सूची जो है उम्मीदवारों के नामों की सूची जारी कर सकती है। हालाँकि कांग्रेस से पहले मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी जो हिमाचल में हमेशा चुनाव लड़ती आई है वो अपने उम्मीदवारों की सूची जारी कर चुकी है। आम आदमी पार्टी भी चार सीटों पर सूची जारी कर चुकी है और भी कुछ जो दल हैं वो सूची जारी कर चुके हैं। आज भी एक राष्ट्रीय लोकनीति पार्टी है वो भी अपने कैंडिडेट की सूची जारी करने वाली है और उसके साथ साथ अब कांग्रेस की सूची का सबको इंतजार है क्योंकि विवाद काफी ज्यादा चल रहा था, कई सीटों पर पेच फंसा हुआ था। तो ऐसे में देखना यह होगा कि कांग्रेस किस रणनीति के साथ इस बार चुनाव मैदान में उतरती है, कहां पर कैंडिडेट बदलती है, कहां पर नए कैंडिडेट जो है वो दिए जाते हैं, फ्रेश कैंडिडेट दिए जाते हैं और किस तरह से उम्मीदवारों का चयन होता है। तो जब सूची जारी हो जाएगी उसमें इन तमाम चीज़ों का पता चल पाएगा। हालाँकि दूसरी तरफ भाजपा की बात करें तो बैठकों का दौर बेशक शुरू हो चुका है और अब क्योंकि आज आज से बैठकों का दौर शुरू हो जाएगा और एक दो दिन में भाजपा की भी अड़सठ की अड़सठ सीटों की सूची जारी हो सकती है। संभावना है कि उन्नीस अक्टूबर तक जो है वो सूची जारी कर दी जाएगी और ये जानकारी है कि सभी सीटों पर एक साथ ही भाजपा ने उम्मीदवारों जो कैंडिडेट है उनकी सूची जारी करनी है। जी आरती।
यानी कि मान सकते हैं कि दोनों की पार्टियां एक ही साथ अपनी सूची जारी करने का प्रयास कर रही हैं, कोई पहली या दूसरी सूची नहीं होगी, अड़सठ के अड़सठ सीटों के लिए अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर देंगी। लेकिन कुछ ऐसी सीटें हैं प्रदीप जिसको लेकर के शुरू से माना जा रहा है कि बड़ी एक खींचतान देखने को मिल रही है। कांग्रेस की तरफ से भी देख लीजिए कि शिमला शहरी वो सीट है जहां पर बहुत ज्यादा उम्मीदवार हैं, बहुत ज्यादा टिकट के दावेदार हैं, ऐसे में क्या यहाँ पेच नहीं फंस सकता?
बिल्कुल देखिए, ऐसी जो यहाँ की बात करें हिमाचल की तो कब करीब 11 सीटें कांग्रेस के पास ऐसी हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि पेच फंसा हुआ है और वहां पर बागी होने का खतरा है, कुछ जगह भीतरघात का खतरा है, उसको कैसे बैलेंस बनाना है, उसमें संतुलित स्थापित करना है, इसको लेकर कांग्रेस हाईकमान जो है गंभीरता के साथ सोच रहा है। शिमला शहरी की बात करें तो यहाँ पर भी बहुत सारे दावेदार हैं, यहाँ यहाँ तक कि जो पैनल में भी नाम गए थे, छः से सात लोगों के नाम पैनल में गए थे और उसके बावजूद भी जो अंतिम मुकाबला जो कहा जा रहा है वो तीन लोगों के बीच में इस वक्त चला हुआ है। हरीश जनारथा जो पिछली बार निर्दलीय चुनाव लड़े हैं और कांग्रेस के बाद में कांग्रेस में वापस आ गए थे और उनके साथ साथ नरेश चौहान ये प्रदेश उपाध्यक्ष हैं और उनके साथ साथ यशवंत छाजटा हैं, ये प्रदेश महासचिव हैं।
जी।
तो ये तीन नाम जिनके ऊपर चर्चाएं चल रही हैं कि इनमें से किसको कैंडिडेट शिमला शहरी से दिया जा सकता है। तो ऐसे में देखना ये होगा कि, कि जो यहाँ पेच फंसा हुआ है उसको कैसे कांग्रेस पार्टी निकालती है और एक ऐसे कैंडिडेट को देती है जो सर्वमान्य हो और उसके खिलाफ कोई पार्टी में बगावत ना हो, भीतरघात ना हो, क्योंकि कुछ और सीटों पर भी विवाद चल रहे हैं। जैसे भरमौर में वहाँ पर भी विवाद चल रहा है, निगम वहाँ पर सुरजीत भरमौरी हैं, वो वहाँ से टिकट मांग रहे हैं, युवा कांग्रेस के नेता हैं। इसी तरह से जो मंडी जिला है वहाँ पर सरका घाट है, यहाँ पर भी टिकट जो है यदुपति ठाकुर, ये कार्यकारी अध्यक्ष है युवा कांग्रेस से, वो टिकट मांग रहे हैं। इनके साथ साथ नेगी निगम भंडारी किन्नौर से टिकट मांग रहे हैं।
जी।
तो ऐसे में कुछ एक जगह विवाद रह सकते हैं। ऐसे में आज सूची जारी होनी है, चूंकि युवा कांग्रेस के नेताओं ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करनी थी और ये भी जानकारी थी कि सामूहिक इस्तीफे का ऐलान भी हो सकता है, लेकिन फिलहाल उसको टाल दिया गया है। और ये जानकारी है कि केंद्र से बड़े नेताओं ने उनके साथ संपर्क किया है, उनके साथ बातचीत हो सकती है और आज क्योंकि मतदान होना है कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए, तो ऐसे में उस प्रक्रिया को पूर्ण करने के बाद युवा कांग्रेस के नेता अपने आगे की रणनीति का खुलासा करेंगे और उसमें देखे जाएगी कि पार्टी उनको क्या आश्वासन देती है या आश्वासन नहीं मिलता है, टिकट नहीं मिलता है युवा कांग्रेस को, तो क्या सामूहिक इस्तीफे देने हैं, क्योंकि ये पूर्व में निर्धारित हो चुका था लेकिन अब किसी वजह से इसे फिलहाल के लिए टाल दिया गया है। लेकिन कहीं ना कहीं ये जरूर है कि कांग्रेस के भीतर बगावत के सुर खुलकर सामने आने लगे हैं। चाहे शिमला जिला की बात करें, चौपाल सीट पर भी खुलकर बगा, बगावत जो है एक तरह से सुभाष मंगलेट जो 2017 में प्रत्याशी रहे हैं कांग्रेस के, उन्होंने खुलकर बगावत कर दी है और कहा है कि जो पार्टी अधिकृत प्रत्याशी है उसके खिलाफ चुनाव लड़ूंगा।
जी। जी। बिल्कुल।
बाकायदा ट्वीट करके उन्होंने जानकारी दी और पार्टी के प्रदेश प्रभारी राजीव शुक्ला के खिलाफ।
जी। बिल्कुल, ये तो देखिए होगा ही प्रदीप, जैसे ही सूची जारी होती है तो बगावत तो देखने को मिलेगी। अब डर इस बात का भी है कि कई ऐसे नेता हैं जिन्हें उम्मीद है टिकट की, अगर टिकट नहीं मिलती तो हो सकता है कि वो निर्दलीय भी चुनावी रण में उतर जाएं या किसी अन्य पार्टी का हाथ थाम लें। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, तमाम जानकारी आपने दर्शकों तक पहुंचाई है। तो हिमाचल में सियासी बयार बह रही है और लगातार देखा ये जा रहा है बैठकों का दौर तमाम पार्टियों में चल रहा है और सूची आनी है उम्मीदवारों की, इसी को लेकर मंथन का एक दौर है।